नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel doctor MUKESH NAUTIYAL पर। तो जैसा आपको पता है कि लोक सेवा आयोग ने जो Uttarakhand लेक्चरर भर्ती का जो एग्ज़ाम है उसमें पहले सब्जेक्टिव का पेपर होना था, लेकिन अब उसमें स्क्रीनिंग एग्ज़ाम भी होगा। तो कई दोस्तों की शंकाएँ थी, क्योंकि मैंने सब्जेक्ट तैयारी पर वीडियो अपलोड किया हुआ है कि कैसे पढ़ें, तो कई दोस्तों की शंकाएँ थी कि आप स्क्रीनिंग की तैयारी कैसे करें, उस पर भी वीडियो बनाएँ। तो उसी के क्रम में ये वीडियो मैं आपके लिए लाया हूँ। तो आप देखिए कि खासकर वो लोग जो सब्जेक्ट की तैयारी में शुरू से लगे हुए थे और अगर वो किसी तरीके से स्क्रीनिंग एग्ज़ाम के लिए पूरी तरीके से तैयार नहीं हैं, तो सबके लिए मैं एक तरीका, एक प्लानिंग कि किस तरीके से हम उस चीज़ को मैनेज कर सकते हैं, मैं आपके सामने लेके आया हूं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, मैं आप पूरा वीडियो अंत तक देखिए। तो खासकर वो लोग जो सब्जेक्ट की तैयारी में ज़्यादा लगे हुए थे, क्योंकि लास्ट ईयर जो पेपर हुआ था लेक्चरर का, उसमें सिर्फ सब्जेक्ट का पेपर हुआ था। तो सब्जेक्ट का तैयारी कैसे करनी है उसका तो मैंने एक डिस्क्रिप्टिव वीडियो डाला हुआ है, लेकिन स्क्रीनिंग एग्जाम को भी किस तरीके से हम स्क्रीनिंग एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं उस पर भी मैं आपके बीच में बात रखूंगा। तो जैसे आपको पता है कि 150 नंबर का ये पेपर है और इसमें फिर लोक सेवा आयोग जो है कुछ क्राइटेरिया रखेगा कि एक सीट के पीछे वो कितने, पाँच, चार, जो भी वो कंडीशन रखता है, वो कितने लोगों को निकालता है जो सब्जेक्टिव एग्जाम के लिए जो क्वालिफाई करेंगे। तो उसके हिसाब से 150 प्रश्नों की संख्या है हमारे पास। तो आप देख रहे हैं कि जो प्रश्न आएंगे वो कितने आएंगे, 150 प्रश्न आएंगे और अधिकतम मार्क्स 150, यानी पर क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स का है और टाइम पीरियड है आपके पास 2 आवर, यानी 2 घंटे का समय आपके पास है स्क्रीनिंग एग्जाम के लिए। और दोस्तों जैसा आपको पता है ऋणात्मक मूल्यांकन होगा, तो ऋणात्मक मूल्यांकन आपको पता ही है कि हर क्वेश्चन का वन बाय फोर्थ जो है वो आपका क्या कर दिया जाता है, नेगेटिव मार्किंग में, माइनस कर दिया जाता है। तो यानी अगर आप 4 क्वेश्चन गलत करते हैं और एक क्वेश्चन सही करते हैं तो वो बराबर हो जाएंगे, यानी आपको नहीं मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि ये वन बाई फोर मार्किंग का जो सिस्टम होता है वो नेगेटिव मार्किंग का होता है। तो दोस्तों किस प्रकार तैयारी करें, क्योंकि प्रत्येक हर एक चाहता है कि मैं लेक्चरर बनूं या मेरे को ये जॉब लगे। तो आपने देखा है कि अभी Uttarakhand में एलटी समूह का बहुत सारे पेपर आए हैं और अधिकतर बच्चों ने मुझे लगता है कि सभी पेपर भरे होंगे। तो अब आप सबका syllabus अब काफ़ी कुछ मैचिंग भी हो गया है, क्योंकि जैसे समूह गा के जो पेपर है उनमें जो है Uttarakhand का जीके हो गया और सामान्य ज्ञान का जो प्रश्न है वो आने ही है, तो वहाँ की तैयारी यहाँ। लेकिन जो खासकर केवल सब्जेक्ट पर डिपेंडेंट थे तो उनके लिए थोड़ा सा परेशानी है। तो फिर मैं बता दूं आपके लिए कि जैसे पांच सेक्शन इसके हैं, शिक्षण अभिरुचि 40 नंबर का है, तो जो टीचिंग एप्टीट्यूड है 40 नंबर का, तो ये उनके लिए काफ़ी स्कोरिंग हो सकता है, क्योंकि जो बच्चे उसकी पैटर्न की तैयारी कर रहे हैं जीके जूके, तो वो भी शिक्षण अभिरुचि उनको भी पढ़ना पड़ेगा, तो सभी बच्चों को पढ़ना पड़ेगा। तो इसलिए एक तो शिक्षण अभिरुचि हो गया और दूसरा जो आपके पास सामान्य हिंदी और एक सामान्य बुद्धि परीक्षण, यानी 40 नंबर का आपका शिक्षण अभिरुचि, 25 नंबर का आपका सामान्य बुद्धि परीक्षण और 20 नंबर का आपका जो सामान्य हिंदी है, तो यानी कितना हो गया आपके 40, 60, 85 मार्क्स। आप ये जो है ये ऐसा है कि ये सब पेपरों में नहीं है कॉमन ना, बाकी जो सामान्य ज्ञान है और Uttarakhand का जीके है वो समूह का आके लगभग लगभग एलटी का पैटर्न आपको पता ही है, एलटी के पैटर्न में। लेकिन जो टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम जिन्होंने भरे हैं बीएड वालों ने, तो उनके लिए मैं बता दूं, क्योंकि उनको टीचिंग एप्टीट्यूड भी तैयार करना है यहाँ भी और एलटी में भी, तो वो ज्यादा फोकस इस पर रखें। किस पर? शिक्षण अभिरुचि। ये जो आपके 40 नंबर हैं, तो यहाँ आप अपना एक टारगेट फिक्स कर दीजिए कि भाई मुझे इतना स्कोर करना ही करना है। कितना? 35, 30 या मोर देन 35। तो अगर आप स्कोर करते हैं तो आपके लिए बहुत सही, ताकि अगर आप जिनका जीके कमजोर है, मैं बता दूं, वो यहाँ पर कंपनसेट कर सकते हैं अगर वो इस पर ज्यादा मेहनत करें तो। क्योंकि जीके डिस्क्रिप्टिव है, बहुत ज्यादा होता है, और टीचिंग एप्टीट्यूड जो है वो आपने बीएड कर रखा है तो वहां भी आपको इसका आइडिया है, और आप शिक्षण से रिलेटेड एग्जाम देते रहते होंगे, तो हर एग्जाम में टीचिंग एप्टीट्यूड एक कॉमन क्वेश्चन है, और पूरे बीएड में घुमा फिरा के आपको टीचिंग एप्टीट्यूड ही पढ़ाया जाता है, चाहे वो साइकोलॉजी हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी हो, या शिक्षा का इतिहास हो, जो भी हम पढ़ते हैं, या फिलोसफी जो पेपर है उसमें उसमें सब घुमा फिरा के आपके टीचिंग एप्टीट्यूड को ही डेवलप किया जाता है। तो विशेषकर आप इस पे जरूर ध्यान दें।
तो अब टीचिंग एप्टीट्यूड है, शिक्षण अभिरुचि 40 मार्क्स का, तो आप तैयारी कैसे करेंगे? तो देखिए, इसके लिए मैं फिर बता दूँ, एक बुक में आपको ये सारा सिलेबस नहीं मिलेगा। जैसे राधा कृष्णन आयोग है, मुदालियर आयोग है, कोठारी आयोग है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, ये सब आपको बीएड की जो आपने किताबें पढ़ी हैं उसमें जो हमारा एक पेपर होता था शिक्षण इतिहास वाला, उसमें आपको ये पूरा सेक्शन जो है काफी डिटेल में आपको ये मिल जाएगा, ये वाला सेक्शन, ये जो भारतीय शिक्षा व्यवस्था, राधा कृष्णन आयोग, मुदालियर आयोग, कोठारी आयोग। और इसके लिए आप यूट्यूब चैनल से भी अलग-अलग मटेरियल ले सकते हैं, अच्छे-अच्छे चैनल हैं, आप उनमें देखिए, अच्छा कंटेंट कई चैनल के पास अवेलेबल है, तो वहां से भी आप मदद ले सकते हैं अगर आपको किताबें ज्यादा खरीदने में प्रॉब्लम है। लेकिन आपको मैं बता दूं, दो किताबें आप जरूर खरीद लीजिए। एक उपकार की है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, ये सीटीईटी और टीईटी परीक्षाओं के लिए है ये बुक, तो इसमें भी आपको काफी सिलेबस मिलेगा। और एक है आर गुप्ता कृत शिक्षण अभिरुचि एवं शिक्षण अभिवृत्ति, इस किताब को भी आप सभी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए उपयोगी है, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में आपको मिल जाएगी, तो ये किताब भी आप ले। और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनका डिटेल डाल दूंगा, तो वहां भी आप लोग देख लीजिएगा। और मैं आपको बता दूं, फिर है दूसरा सेक्शन है शिक्षण दक्षता एवं संप्रेषण, कि शिक्षण की दक्षता मतलब एक टीचर के अंदर क्या-क्या दक्षताएं होनी चाहिए, उसका जो कम्युनिकेशन स्किल है, जो उसका प्रेजेंटेशन स्किल है, वो किस तरीके से बच्चों के सामने अपने आप को प्रेजेंट करता है, लोगों के सामने अपने आप को प्रेजेंट करता है, उसका शिक्षण कौशल, उसकी मेथडोलॉजी, उन पर ये क्वेश्चन आएगा। तो ये भी आपने बीएड में भी पढ़ा है, लेकिन ये आपको ये जो किताबें मैंने बताई इनमें भी आपको मिल जाएगा। और बाकी आपको काफी डिटेल में जाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा नहीं कि एक टीचिंग एप्टीट्यूड की आपने बुक खरीद ली और उसी पर आपको सब कुछ मिल जाएगा, नहीं। तो दोस्तों आपको अलग-अलग बुकों से देखना पड़ेगा, अलग-अलग चैनल भी आप देखते रहिए, बहुत सारे चैनल हैं जो अच्छा कंटेंट रखते हैं, तो आप उनको सब्सक्राइब कीजिए, देखिए उनको, वो भी अच्छा इसके बारे में डिटेल देंगे। फिर आपकी है मूल्य आधारित शिक्षा, वैल्यू एजुकेशन, यानी वैल्यू एजुकेशन जो है तो वो आपको पता ही है कि जो हमारे इंडिविजुअल्स होते हैं, ये जो हमको सोशल वैल्यूज हैं हमारी, वो उनके हा, हाश के कारण, मतलब उनमें किस तरीके उनको क्षति पहुंच रही है, शिक्षा द्वारा मूल्यों का उन्नयन, यानी एक शिक्षक किस तरीके शिक्षा के द्वारा बच्चों के अंदर जो आजकल हम देखा होगा सामाजिक मूल्यों में कमी आ रही है, तो ये चीजें इस पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। फिर एक कक्षा अनुशासन है, विद्यालय अनुशासन है, शैक्षिक नियोजन एवं प्रशासन, तो ये आपने जो एजुकेशन टेक्नोलॉजी पढ़ी है बीएड में, उसमें ये काफी डिटेल में दिया रहता है। विद्यालय में अनुपस्थिति और विद्यालय छोड़ने के कारण एवं समाधान, और शिक्षा में कंप्यूटर शिक्षा, कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान एवं इसकी आवश्यकता, तो इसके लिए लूसेंट की कंप्यूटर की बुक आती है, उसको भी आप पढ़िए। और आपको टीचिंग में इसको अलग से भी देखना पड़ेगा कि एजुकेशन फ़ील्ड में आईसीटी का प्रयोग किस प्रकार किया जा रहा है। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का बहुत उपयोग होना हो रहा है। जैसा आपने देखा कि कोरोना काल में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई तो ऑनलाइन शिक्षण भी हुआ, बहुत यूट्यूब से भी पढ़ाया, किसी ने कैसे दीक्षा पोर्टल, बहुत सारे सरकार के पोर्टल हैं, दीक्षा पोर्टल है, अलग अलग संपर्क फाउंडेशन, बहुत सारी जो सामाजिक संस्थाएँ एपीएफ जो शिक्षा के क्षेत्र में काम करते हैं, तो सब चीज़ों का मिला जुला के इस कोरोना काल में पढ़ाई को आगे बढ़ाया गया, तो उसमें टेक्नोलॉजी ने बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई, तो उस पर क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। फिर है शैक्षिक तकनीकी प्रकृति, प्रकार, आवश्यकता एवं उपयोग, एजुकेशन जो टेक्नोलॉजी है, तो वो तो पूरा बीएड में एक पेपर ही था, आप लोगों को पता है। शिक्षण व्यवसाय एवं कार्य संतुष्टि, कि आप जो शिक्षण का व्यवसाय सेलेक्ट कर रहे हैं, क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं, क्या है उसमें आपकी संतुष्टि क्या है, क्यों आप टीचर बनना चाहते हैं, तो उस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको सब, तो ये सब आपका पूरा बीएड जो है, ये पूरा बीएड आपका कवर करता है। जो आपने बीएड पढ़ा है, तो बैचलर ऑफ़ एजुकेशन जिन्होंने किया होगा, तो मैं बता दूँ कि उनको ये पूरा सेक्शन आपने बीएड में कवर करा है। तो बीएड की किताबों से पढ़ें आप तो बहुत डिटेल हो जाएगा, नहीं तो आपको ऑब्जेक्टिव्स बुक्स मैंने बता दी। फिर बता देता हूं मैं, आर गुप्ता कृत शिक्षण अभिरुचि एवं शिक्षण अभिवृत्ति आती है। ये शिक्षण अभियोग्यता एवं शिक्षण कौशलों पर आधारित है। सभी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। आपको ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में मिलेगी। सीटीईटी एवं अन्य राज्य टीईटी की परीक्षाओं के लिए उपकार की आती है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, तो ये है वो बुक भी आप ले सकते हैं। बाकी आपको कोई भी डिटेल चाहिए हो तो आप मेरे को कमेंट करके कमेंट कीजिए, मैं आपको बता दूंगा डिटेल, जितना हमें को पता है हम आपको बताएंगे, ताकि आप लोगों का इससे फायदा हो सके। अब सेकंड सेक्शन है सामान्य अध्ययन। तो आपको पता है ये नाम सामान्य अध्ययन है, लेकिन ये अध्ययन बहुत डिटेल में करना पड़ता है। तो कैसे डिटेल है, जैसे इसमें दे रखा है राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, खेल कूद एवं मनोरंजन। तो देखिए एक मैं आपको बता देता हूं, इसमें भी कुछ प्लानिंग से अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ये जो दो सेक्शन है, ये ये राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक जो घटनाएं होती है और खेलकूद और मनोरंजन से कुछ क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, क्योंकि जब आप हिस्ट्री में चले जाते हो, ज्योग्राफी में चले जाते हो, तो ये बहुत डिटेल चला जाता है। फिर उसमें भी आपको अलग अलग क्योंकि ये लिखने को तो भारत का इतिहास लिख दिया, प्राचीन, मध्यकालीन एवं आधुनिक। तो अगर आप इसको डिस्क्रिप्टिव रूप में देखें कि प्राचीन इतिहास भारत का, मध्यकालीन और आधुनिक तो आपके पास बचा क्या? हिस्ट्री में तो सारा, लेकिन इसके लिए एक लूसेंट की जो बुक है हमारी, उसमें लूसेंट ने अलग अलग वेरिएंट में निकाली है बुकें। कुछ इसने ऑब्जेक्टिव भी निकाली है और कुछ इसने डिस्क्रिप्टिव हर टाइप की बुक्स हैं। तो आप उन बुकों को भी कंसीडर कर सकते हैं। और वैसे मार्केट में अच्छी अच्छी बुकें हैं जिनमें कि जीके का तैयारी, लेकिन जीके की लोग, कुछ बच्चे जैसे समूह की कई तैयारियाँ करते हैं तो उनका जीके फिर भी काफ़ी कवर होता है। लेकिन जो लोग अब शॉर्ट ड्यूरेशन में कर रहे हैं तो वो कैसे पढ़े, तो उनको मैं सजेस्ट करूँगा कि लूसेंट की बुक को पढ़ लें, क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें कवर करी रहती हैं। एक उसकी ऑब्जेक्टिव भी आती है और एक उसकी डिस्क्रिप्टिव भी आती है, लूसेंट की अलग अलग वेरिएंट में आती है, तो आप देख लें और तो उससे भी आप देख सकते हैं। भारत एवं विश्व का भौगोलिक ज्ञान, आपको पता है, देखिए भारत एवं विश्व का भौगोलिक ज्ञान, तो अब ये कितना बड़ा चैप्टर है आपको भी पता है, लेकिन आपको क्या पढ़ना है, कैसी चीजें हैं, तो कुछ लास्ट ईयर के पेपर भी आप स्टडीज कीजिए समूह का के अलग अलग लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर लास्ट ईयर के पेपर भी अवेलेबल है, उनको भी देखिए किस टाइप के क्वेश्चन लोक सेवा आयोग में पूछे जाते हैं, तो कुछ कुछ उसी टाइप के क्वेश्चन आपको मदद करेंगे वो क्वेश्चन। प्राकृतिक संसाधन प्रकार, नियोजन, संरक्षण, संवर्धन, भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएँ, मौलिक अधिकार तथा मूल कर्तव्य, राज्य की नीति निर्देशक तत्व, उपभोक्ता सशक्तिकरण, उपभोक्ता के अधिकार एवं कर्तव्य, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986, बौद्धिक संपदा अधिकार, शिक्षा का अधिकार, राइट ऑफ एजुकेशन अधिनियम 2009। तो अब आप देखिए ये जो दो सेक्शन है ना आपके, ये ये शिक्षा का अधिकार हो गया और सूचना का अधिकार अधिनियम, तो मैं आपको बता देता हूँ इतने सेक्शन में आपको क्वेश्चन बनेगा। तो आप इन टॉपिक को यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं। अब ज्यादा डिटेल पढ़ने से अच्छा है कि इतना पढ़ें, क्योंकि मेरा हमेशा मानना रहा है कि काम को ज्यादा काम करने से अच्छा है स्मार्ट काम किया जाए। तो स्मार्ट काम भी आपको सफलता ज्यादा दिलाता है, आपकी प्रोबेबिलिटी, आपकी प्रायिकता बढ़ जाती है सफलता की। तो आपको उस टाइप से देखना है कि मैं ये चीज पढ़ूं और ये चीज इस तरफ ये डिटेल है, आपके पास टाइम कम है, तो आप किस तरीके से एक प्लानिंग के तहत अगर पढ़ेंगे तो आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अधिकारों से संबंधित संगठन नियम, अधिनियम व क्रियान्वयन। अब जो पेपर सेटर होता है वो भी यही, उसके पास भी यही सिलेबस होता है, तो सीधा इन चीजों टॉपिक से क्वेश्चन उठाता है और रख देता है। तो आप उस तरीके से तैयारी करेंगे तो आपको ज्यादा सामान्य विज्ञान, अब आपको सामान्य विज्ञान पता ही है, इसमें तीन आपके फिजिक्स हो गई, केमिस्ट्री हो गई, जूलॉजी हो गई, बोटनी हो गई। तो आपने देखा होगा ज्यादातर क्वेश्चन जूलॉजी बोटनी के बहुत क्वेश्चन बन जाते हैं कि दूध कैसा एसिड है, ये काफ़ी क्वेश्चन जो आते हैं। तो आप ये सेक्शन आपको लगता है कि मैंने पढ़ा हुआ है तो आप इस पे थोड़ा वर्क कर लीजिए। आपके एक दो क्वेश्चन भी यहाँ से निकल गए तो आपको फ़ायदा ही होगा, क्योंकि ये 35 नंबर का है तो आपको एक मिनिमम टारगेट करके चलना है और उस हिसाब से आपको पढ़ना है। पर्यावरणीय विकास विकास से जुड़ी हुई समस्याएँ, जनसंख्या वृद्धि, पर्यावरण प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, इन समस्याओं से बचने के उपाय। तो आपको पता है ये पर्यावरण प्रदूषण बहुत अपने आप में एक हॉट टॉपिक है तो आप देखिए इन चीजों को और अलग अलग जगह से सर्च करिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे जाइए, क्योंकि ज्यादा पढ़ना है आपको, टाइम कम है आपके पास, और फिर आपको सब्जेक्टिव पेपर भी देना है। सब्जेक्टिव पर मेरा पूरा डिटेल वीडियो, क्योंकि एक्चुअली मैं मैथ्स से डीलिंग करता हूं, लेकिन क्वायरीज बहुत आ रही थी, तो इसलिए मैं ये वीडियो बता रहा हूं आपको कि किस तरीके से आप तैयारी करें। अब है राष्ट्रीय आय की अवधारणा, अंतर्राष्ट्रीय एवं भारतीय अर्थव्यवस्था, कृषि, वाणिज्य एवं उद्योगों के विकास की दशा एवं दिशा इत्यादि। तो राष्ट्रीय आय की अवधारणा, ये राष्ट्रीय आय जो है इस पर क्वेश्चन काफी बनता है। राष्ट्रीय आय जो नेशनल इनकम है, तो इस पे क्वेश्चन आता ही है कि आपने देखा होगा, कई बार मैं देखता हूं तो इस पे क्वेश्चन बनता है कि भारत की जो जीडीपी है उसमें किसका शेयर ज्यादा है, या किस आय, कौन सी कृषि आय, या किस मद से भारत के अंदर सर्विस सेक्टर किससे ज्यादा आय होती है। तो आप थोड़ा सा प्लानिंग से जरूर पढ़ें कि ये टॉपिक आपके पास है तो आप इस टॉपिक के क्वेश्चन सर्च करें। ऐसे नहीं कि आपने कोई किताब मार्केट से खरीद ली और आप उसको पढ़े जा रहे हैं। आप उसमें ये कवर करिए कि यार इसमें ये कवर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय एवं भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में उसमें कुछ बताया जा रहा है कि नहीं बताया जा रहा है, कृषि के बारे में उसमें अलग से कुछ है कि नहीं है। ये नहीं कि बस आपने जीके की किताब खरीदी और एक तरफ से उसको पढ़ रहे हैं। तो आपको अगर सेलेक्टिव और एक डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में और बिल्कुल टू द पॉइंट अगर आप प्लानिंग से पढ़ेंगे तो मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि आपकी सफलता का रेशियो ज्यादा होगा, आपकी सफलता की प्रायिकता प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी। अब आप आ जाइए खंड थ्री, थर्ड सेक्शन जो है हमारा Uttarakhand राज्य संबंधी ज्ञान। तो इसके लिए भी आपको pariksha Vani हो गई आपके पास, pariksha Vani है जो Uttarakhand का काफी कवर करती है, तो अच्छी किताब है। तो दोस्तों आप उसको देखिए, उसको डिटेल में जाइए, आपको उतना मिल जाएगा जितना आपको लेक्चरर में चाहिए। लेकिन और डिटेल के लिए और सारी बुकें भी है तो आप उनको पढ़िए। एक बिनसर पब्लिकेशन की भी आती है तो उस बुक को भी आप पढ़ सकते हैं, Uttarakhand पे आता है, बिनसर पब्लिकेशन की अच्छी बुक है, वो डिटेल में डिस्क्रिप्टिव दे रखा है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। तो सामान्य भूगोल पढ़ना है आपको Uttarakhand का, इतिहास पढ़ना है, तो ये तो इंपॉर्टेंट सेक्शन है, आप जिस राज्य में रहते हो उसके बारे में आपको जानकारी। अब जैसे ये है कत्यूरी हो गया, चंद हो गया, पवार राजवंश हो गया, तो आपको पता है इस पे क्वेश्चन बनना ही बनना है, इस पे क्वेश्चन बनना ही बनना है। ये निवास करने वाली जातियां कि जो जो Uttarakhand की जातियां हैं वो कौन कौन सी, आधुनिक काल, गोरखा एवं ब्रिटिश। अब गोरखा और ब्रिटिश काल के युद्ध पर क्वेश्चन बनता ही बनता है। तीन युद्ध हुए, कौन से युद्ध में कौन मारा गया, किसमें किसका क्या हुआ, कौन सा युद्ध कहाँ पर हुआ। तो अगर आप एक प्लानिंग के तहत पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि आपको फ़ायदा होगा। स्वाधीनता आंदोलन, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद का परिदृश्य, Uttarakhand के समाज की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। ओके दोस्तों तो आप इसको देखिए, बिल्कुल प्लानिंग से पढ़िए। प्राकृतिक प्राकृतिक एवं आर्थिक संसाधन, यानी जो नेचुरल रिसोर्सेस हैं हैं और हमारे जो इकोनॉमिकली हमको रिजिड करते हैं, सॉलिड करते हैं, उन संसाधनों के रिसोर्सेस के बारे में जल, वन्य संरक्षण, अभ्यारण्य। अब ये देखिए Uttarakhand में अभ्यारण्य बहुत फ़ेमस हैं, आपको पता है वन संरक्षण पार्क Uttarakhand के बहुत फ़ेमस हैं, तो इन पे आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा कि सबसे बड़ा वन अभ्यारण्य या वन्य जीव संरक्षण पार्क का है, गंगोत्री नेशनल पार्क का। कई चीजें हैं, अलग अलग तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि खनिज Uttarakhand में, तो पशुपालन, तो ये इन टॉपिक को आप ज़रूर सर्च करें। जिन भी किताबों में आप पढ़ रहे हैं कि आप पशुपालन को देखें तो उस पर डिटेल पढ़ें, राजनीतिक पढ़ें तो राजनीति में क्या क्या आपको पढ़ना है वो पढ़ना है कि मेरे को जनपद और तहसील, ग्राम स्तर का प्रशासनिक संगठन, संवैधानिक व्यवस्था इत्यादि। मतलब प्रशासनिक संगठन का मतलब है कहाँ से स्टार्टिंग होती है, कहाँ तक जाता है, उसको संविधान में किस तरीके से पंचायत राज के लिए कौन सी सूची है, कौन सी अधिसूची है, सारी चीजें आप डिटेल में जाके पढ़ें। शिक्षा एवं संस्कृति, शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान, रीति रिवाज, उत्सव और मेले इत्यादि। तो आपको पता है Uttarakhand के मेले अपने लोग फ़ेमस हैं, तो उन मेलों में से क्वेश्चन बनता ही बनता है। धारचूला या अलग अलग क्वेश्चन हैं, तो आप सारे देखें, पढ़ें। Uttarakhand का आप लोगों को अच्छा नॉलेज होगा, क्योंकि लगभग लगभग Uttarakhand के आप Uttarakhand वासी हो तो अधिकतर बच्चे जो Uttarakhand की भौगोलिक परिस्थितियों से अच्छी तरीके से वाकिफ हैं, तो हमने देखा है कि हम जल्दी इन चीजों को समझ भी जाते हैं। बाकी आपको अगर किसी भी तरीके से कुली बेगार प्रथा होगी, डोला पालकी, वन आंदोलन हो गया, चिपको आंदोलन हो गया, Uttarakhand के गांधी, पृथक Uttarakhand राज्य के आंदोलन, कहाँ कहाँ पर क्या हुआ, कौन सा मुख्य पहला आंदोलनकारी कौन था Uttarakhand का, इस टाइप के क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार करने चाहिए, क्योंकि एक प्लानिंग प्लानिंग बहुत जरूरी है किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए। तो हम आपकी जितनी मदद हो सके करने की कोशिश करेंगे। विकास परक योजनाएँ, अनुसूचित जाति जनजाति संबंधी योजनाएँ, समसामयिक महत्वपूर्ण घटनाएँ हो गई, खेलकूद एवं मनोरंजन। एक क्वेश्चन आपको पता है कि एक दो क्वेश्चन आपके बनते ही बनते हैं कि Uttarakhand का ये कौन सा खिलाड़ी है, शतरंज में कौन है, इसमें कौन है, इसमें कौन है, तो उस टाइप के क्वेश्चन आपके पास पता है आपको कि इस टाइप का क्वेश्चन आता है। आप लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को भी स्टडी कर सकते हैं, तो उनसे भी आपको काफी कुछ आइडिया मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप तैयारी करें। अब ये वाला जो सेक्शन है सामान्य बुद्धि परीक्षण, अब जैसे गणित जो मैथ्स की तैयारी कर रहा है तो बच्चा मैथ्स के पेपर की तैयारी कर रहा है, तो उनकी ये मैंने देखा है कि आप सब्जेक्टिव में ज्यादा जिन्होंने फोकस किया है तो वो थोड़ा प्लानिंग से पढ़ें। वो पहले ये वाला सेक्शन जो आपका सेक्शन ए है ये सेक्शन तो हर टीचर के लिए कंपलसरी सेक्शन है। और एक आपका ये वाला सेक्शन, कौन सा सेक्शन? Uttarakhand राज्य भी आपको मार्क्स दिला सकता है। और तीसरा आपके पास है सामान्य बुद्धि परीक्षण। तो सामान्य बुद्धि परीक्षण जो है ये आपको काफी, इस पर मैं आपको वीडियो भी अवेलेबल करवाऊंगा। तो ये शाब्दिक हो गया, अशाब्दिक हो गया, विश्लेषणात्मक, इसमें अलग-अलग क्वेश्चन आती है। R.S. Aggarwal की आती है, R.S. Aggarwal की अच्छी बुक है, इसमें अगर आप देखेंगे एप्टीट्यूड पर आती है। और शॉर्ट ट्रिक जो आपके पास शॉर्ट ट्रिक जो है वो भी बहुत सारी किताबें हैं, तो उनको भी आप पढ़ सकते हैं। शॉर्ट ट्रिक किताबें आती है मैथ्स की, इसकी, इनके लिए, तो उनको भी आप पढ़ सकते हैं। तो आप देखिए, अच्छा R.S. Aggarwal की आती है, तो इसको देखें आप। तो इसमें क्या है, शाब्दिक है, अशाब्दिक है, विश्लेषणात्मक प्रश्न, प्रतिशत, अनुपात, समानुपात, साधारण, मिश्रित ब्याज, लाभ हानि, सारा आपका syllabus है। छह सात आठ की ये गणित है। तो ये पूरी छह सात सिक्स सेवन एट्थ में जो मैथमेटिक्स पढ़ाई जाती है उसी का ये पार्ट है, लेकिन आपको क्वेश्चन घुमा के देते हैं वो, तो उस तरीके से आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए तो आपको जल्दी शॉर्ट ड्यूरेशन में, जैसे मैथ्स वालों के लिए तो ये सेक्शन फायदेमंद है, तो वो उस तरीके से तुल्यता, निगमन, तर्क, समानता, अंतर, लुप्त अंक, ये मिसिंग टर्म्स वाले आते हैं, वर्ण एवं अनुक्रम आता है, निर्णय लेना, डिसीजन पावर आपकी, विभेद, संबंध अवधारणा, आपने देखे होंगे ब्लड रिलेशन पे क्वेश्चन आते हैं, ये इसका दादी, ये उसका वो है भाई है, तो बताइए इन दोनों में क्या संबंध है। कूटबद्ध, कूटने, अंकगणितीय तर्क इत्यादि पर संबंधित प्रश्न है। रेलगाड़ी, आपको पता है रेलगाड़ी और नाव के क्वेश्चन तो बचपन से ही आपके फेमस क्वेश्चन है, जिन्होंने पढ़ाई करी है तो ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम हर जगह आते हैं। तो कैलेंडर हो गया, घड़ी पर ये क्वेश्चन आता है कि भैया कैलेंडर पे आज आज से इतने तारीख को कौन सा दिन होगा, कौन सा वार होगा, आंकड़ों के चित्र, ये डेटा है, bar diagram, histogram. Okay guys, ये माध्या, माध्यिका, इस पे आपको मेरे चैनल पे भी बहुत सारे वीडियो आपको इन टॉपिक्स पर मिल जाएंगे। सिक्स सेवन्थ एट्थ वाले सेक्शन में अगर आप देखेंगे तो उसमें मैंने बहुत सारे वीडियो डाले हैं। वैसे लेक्चरर और एलटी के लिए भी मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के छः सात वीडियो अवेलेबल हैं, उनको भी आप देखिए, खासकर जो एलटी वाली तैयारी कर रहे हैं। और लास्ट सेक्शन है हमारा हिंदी, पांचवा सेक्शन है हिंदी का। तो हिंदी आपको पता है बचपन से पढ़ते आ रहे हो, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, वन वर्ड, ये हो गया पर्यायवाची, विलोम शब्द, एंटोनिमस, सिनोनिमस, तद्भव, तत्सम, उपसर्ग, प्रत्यय, वर्तनी, वाक्य शुद्धि, समास, समास विग्रह, संधि विच्छेद, मुहावरे और लोकोक्तियां। तो गाइस ये वाला जो 20 नंबर है ये भी, क्योंकि Uttarakhand में ये वाला सेक्शन जो है, जो खासकर हिंदी बोर्ड वाले हैं, थोड़ा इंग्लिश बोर्ड वालों के लिए ये सेक्शन जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं, उनके लिए ये प्रॉब्लम करेगा तो उनको इसकी तैयारी करनी पड़ेगी। पर जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, वो इसमें काफ़ी कॉन्फिडेंट होते हैं इस सेक्शन में तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन आप इसको बिल्कुल लाइटली ना लेके एक बार इसका रिवीजन भी ज़रूर करें। तो यही सारा syllabus है आपके पास। तो पाँच सेक्शन है, मैंने बताया। पहला सेक्शन शिक्षण अभिरुचि बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। एलटी और लेक्चरर दोनों जगह आना है तो आप इसको अच्छे से तैयार करिए ताकि आपका एलटी का पेपर भी कवर हो जाएगा और लेक्चरर का भी कवर हो जाएगा। एलटी पर भी मैंने पूरा एक वीडियो बना के डाला हुआ है सब्जेक्ट पे तो आप देख सकते हैं। सेकंड है सामान्य अध्ययन, ये आपको एलटी में नहीं पूछा जा रहा, लेकिन लेक्चरर में ये पूछा जा रहा है तो इसकी आपको एक्स्ट्रा तैयारी करनी पड़ेगी। और ये Uttarakhand राज्य का जो ज्ञान है, इसको भी आपको एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। सामान्य बुद्धि परीक्षण तो ये हाई है, आपको पता है, जो हम बचपन से सिक्स सेवन्थ एट्थ की <coughs> मैथ्स पढ़ते हुए आ रहे हैं तो उसमें ये है। और लास्ट है आपका सामान्य हिंदी। तो गाइज यही है, सेम syllabus है, इंग्लिश में है। तो दोस्त they are English medium student, ये सब चीजें इंग्लिश में यहाँ पे लिखी है, लेकिन मैंने ऊपर समझा दिया है। Indian education system, Radhakrishnan commission, Mudaliar commission, Kothari commission, university grant commission, national council of education research and training NCERT, NCTE, national education policy 1986, ये मैं बता चुका हूँ। टीचिंग एफिशिएंसी एंड कम्युनिकेशन हो गया, value based education, classroom discipline, absence from school, computer education बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है और हर जगह ये इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। इस पे मैं बात कर चुका हूँ। जनरल स्टडी के ऊपर मैं बता चुका हूँ आपको, इसमें मैंने बताया कि आपको किन किन चीजों पे ज्यादा वर्कआउट करना है। अगर आप उन पे वर्कआउट करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये है नॉलेज ऑफ Uttarakhand स्टेट का आपको नॉलेज होना चाहिए। इस पर भी मैंने बताया कि आपको कहाँ पर ज्यादा फोकस करना है। स्पोर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट पता है आपको, ये क्वेश्चन बनेगा, ये हेडिंग वाइज क्वेश्चन बनते हैं। तो आप जैसे इंपॉर्टेंट ऑफ कॉन्टेम्प्रेरी इवेंट हो गया, in natural and economic resources, water, forest, wild life protection, park, sanctuaries, minerals, animal. Okay guys, तो ये है सेक्शन फोर आपका है, जनरल इंटेलिजेंस टेस्ट है। तो इस पे भी मैं आपको बता चुका हूं कि ये आपको काफी हेल्प करेगा। और लास्ट आपका जो है वो है हमारे पास हिंदी वाला सेक्शन है। तो हिंदी वाला आपको हिंदी में मैंने यहाँ ऊपर बता ही दिया है, क्योंकि इंग्लिश में बाकी चीजें बताएंगे पर हिंदी को तो हिंदी में ही बताएंगे। तो गाइस आप अच्छे से तैयारी करें, आपको कोई प्रॉब्लम है तो डिस्क्रिप्टिव बॉक्स में डालें। मेरे चैनल पे आपको मैथ्स से रिलेटेड सारे वीडियो अवेलेबल हैं, एलटी का सब्जेक्टिव और लेक्चरर का सब्जेक्टिव की तैयारी किन बुक से करें, कौन-कौन सी बुकों से पढ़ना है, वो सब मैंने बताया है। लेकिन उसके अलावा भी अगर आपको कोई डिटेल चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू दोस्तों। और मेरे Facebook page doctor MUKESH NAUTIYAL maths classes को भी आप लाइक करें, फॉलो करें। उस पर भी आपको डिफरेंट टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड मटेरियल और सब चीज़ें मैं अवेलेबल करवाता रहता हूं। साथ ही दोस्तों, आप सभी लोगों को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं और नए वर्ष में आप लोगों को, आ, भगवान नई जॉब दे और आप सब लोग खुशहाल पूर्वक रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ थैंक यू, धन्यवाद और thank you, thank you very much to watching video till end. Thank you guys, thank you, thank you very much.